हेलो नमस्कार सभी को। देखिए, आप सबने थंबनेल तो देख लिया होगा। थंबनेल को देख के आपको पता लग गया होगा आज की हमारी जो वीडियो है वो किस टॉपिक के साथ डील करने वाली है। बिफोर स्टार्टिंग that मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि मेरे साथ कुछ ऐसा हुआ आज जिसके अंदर मेरे को कॉल आई और मेरे को बच्चों ने ऐसा पूछा कि हम लोग Judiciary की तैयारी करना चाह रहे हैं और एक दोस्त का फ़ोन आया था जो कि ये बोलता है कि मुझे घूमने जाना है। तो इन दोनों चीज़ों को मैंने कोरिलेट करा और सोचा कि क्यों ना इसके ऊपर एक वीडियो बनाई जाए। जैसा कि हम लोग सब जानते हैं इस बात को कि जो हमारी लाइफ है वो अपने आप में एक जर्नी के बराबर होती है। तो जो एक दोस्त है उसका फ़ोन आया, मतलब घूमने जाना है, मतलब उसको एक जर्नी करनी है। दूसरे का फ़ोन आया जो कि बोलता है कि मुझे Judiciary की प्रिपरेशन करनी है, तो वो भी अपने आप में एक जर्नी है। अब डिपेंड करती है ये जर्नी आपकी लॉन्ग जर्नी है, शॉर्ट टर्म जर्नी है। इन द सेंस मैं आपको बताना चाहूँगा कि तैयारी करना है वो कौन से दिन से स्टार्ट करें, मतलब लॉ में आने के बाद कौन सा ऐसा टाइम है आपका जो कि फर्स्ट ईयर है, सेकंड ईयर है, फाइनल ईयर है, या फिर आपकी लॉ कंप्लीट हो चुकी है, किस स्टेज पे जाके आपने ये चीज़ें सोची हैं कि मुझे Judiciary की या फिर किसी भी अदर कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करनी है जो कि लॉ से रिलेटेड है। तो बात करते हैं जैसे जर्नी के रिगार्डिंग। जैसे पहला फ़ोन आया जिसके अंदर मेरे को उसने पूछा घूमने मेरे को जाना है। अब घूमने जाना इन द सेंस कि उसने पहले मन बनाया कि मेरे को घूमने जाना है क्योंकि उसके पास अभी टाइम है, कोई अपकमिंग एग्जामिनेशन जल्दी से नहीं आ रहा है, उसके पास सफिशिएंट टाइम है कि वो अपना एग्ज़ाम आने के पहले अपना घूम फिर के वापस आ सकता है। जो दूसरा फ़ोन था वो Judiciary की प्रिपरेशन को लेके था, तो अभी भी कोई वैकेंसी आपकी अपकमिंग आने वाली है वो अलग चीज़ है, अभी तक कोई वैकेंसी जो है इस टाइम पे एग्जिस्टेंस में नहीं है कि जिसके अंदर आपका कोई अपकमिंग एग्जाम आ रखा हो। तो उसने भी ये राइट टाइम एक तरीके से चूज़ कर रखा है कि मैं तैयारी करना अपनी स्टार्ट कर दूं। अब दोनों को कोरिलेट करके हम लोग समझेंगे कि कैसे एक पर्सन आपका तैयारी कर सकता है, कैसे लाइफ से ये कोरिलेटेड हो जाती है चीज़ Judiciary की प्रिपरेशन और आपकी लाइफ। अब घूमने जाने से पहले उसने मेरे से सजेशन मांगा कि पहले कौन सा स्टेट ऐसा मैं प्रेफर करूं जहां पे मेरे को घूमना चाहिए। मतलब पहली चीज़ उसने डेस्टिनेशन दिमाग में अपना सेट कर लिया, माइंड सेट हो गया कि घूमने जाना है। इधर से दूसरे पर्सन का माइंड सेट तैयार हो गया कि मेरे को तैयारी प्रिपरेशन करनी है किसी भी जुडिशियल एग्जामिनेशन की, या फिर जैसे वे आपके एडीए एपीओ के एग्जामिनेशन है उनकी पहले होता है, मतलब कि दिमाग में आपका उस चीज़ को सेट कर लेना कि मुझे करना क्या है। फिर आती है स्टेज की बात जो मैंने आपको बताई कि कोई बच्चा फर्स्ट ईयर में दिमाग में सेट कर लेता है कि मुझे प्रिपरेशन करनी है, कोई सेकंड ईयर में करता है, या फिर आपका थ्री ईयर लॉ में फाइनल ईयर में आके, या फिर कोई भी एलएलबी कंप्लीट होने के बाद है। अब जैसा कि लाइफ को लेके मैं बता रहा हूँ, घूमने वाले बंदे ने क्या किया कि मेरे से पूछा कि कौन सा स्टेट कहाँ पे मेरे को घूमने जाना चाहिए। अब ये पहले आप फ़ोन करने से पहले क्या करते हो, दिमाग में ये भी आपके आता है कि मैं किससे पूछूं, या तो वो पर्सन जो वहाँ पे घूम के आ रखा हो, या फिर इस तरीके की वो घूमने में इंटरेस्ट रखता हो जिन चीज़ों को, एडवेंचर का जिसको ज़्यादा शौक होता है, या फिर वो वीडियो वगैरह बनाता हो यूट्यूब से कि हाँ वो ज़्यादातर इन चीज़ों से रिलेटेड वीडियो बनाता है, तो मैं उसको क्या करूँगा, कॉल करूँगा, उससे पूछूंगा कि कौन सा स्टेट जो है वो बेटर रहेगा। इसी तरीके से जो जुडिशियल वाला एस्पिरेंट है उसको भी यही चीज़ें आपकी करी जानी चाहिए। अब पहली स्टेज होती है Judiciary के लिए भी कि आप स्टेट को पहले रिकॉग्नाइज करोगे कि कौन सा स्टेट है जहाँ मुझे जाना चाहिए। इधर से आपका जैसे मैंने उसको बताया कि आप बॉम्बे जा सकते हो, आप शिमला साइड में निकल सकते हो, हिमाचल की साइड है, राजस्थान में भी जा सकते हो क्योंकि अभी जो मौसम है वो ठीक है। तो इस चीज़ के कोरिलेशन यहाँ पे Judiciary के लिए भी हो रहा है कि Judiciary की प्रिपरेशन करनी है तो कोई ना कोई स्टेट आपको फिक्स करना पड़ेगा। अब स्टेट को फिक्स करने के लिए मैं आपको पेयर में बताऊंगा कि कौन-कौन से स्टेट आपको जो है वो फिक्स करने चाहिए, क्योंकि देखिए कुछ सब्जेक्ट ऐसे होते हैं जो कि पूरे इंडिया के अंदर आपको काम आएंगे Judiciary के अंदर जब आप पढ़ोगे, और कुछ सब्जेक्ट आपके हैं जो अलग से स्टेट टू स्टेट वेरी करते हैं। तो बंच बना के आप अपना पेयर के अंदर तैयारी करते हो। जैसे राजस्थान और एमपी की तैयारी आप एक फुटिंग पे कर सकते हो, वहाँ पे थोड़ा जीके का या फिर कंप्यूटर का फर्क रहेगा, बाकी ऑलमोस्ट जो सिलेबस है वो दोनों के अंदर सेम है। जैसे राजस्थान में भी हिंदू लॉ नहीं आता है, मुस्लिम लॉ नहीं आ रहा है, उधर से एमपी में भी आपका हिंदू लॉ मुस्लिम, ये दोनों हिंदू लॉ और मुस्लिम लॉ दोनों ही नहीं आते हैं। तो यही चीज़ आपकी क्या रहती है, सबसे पहला स्टेप है कि आपको स्टेट की आपने फिक्स करनी है, डेस्टिनेशन फिक्स करनी है कि कौन सा स्टेट जो है मैं फोकस करूंगा। अब दूसरी चीज़ होता है कि उसके बारे में आपको जान लेना कि जब आपने किसी भी स्टेट में जा रहे हो घूमने तो पहले उस स्टेट के बारे में पता करना कि वहाँ पे कौन-कौन से टूरिस्ट प्लेस हो सकते हैं, वहाँ का मौसम कैसा है, वहाँ की इवन लैंग्वेज कैसी है। पहले ये भी आपको पता होनी चाहिए कि जिस स्टेट में मैं जा रहा हूँ वहाँ की क्या लैंग्वेज का कोई बैरियर तो नहीं आ रहा है। उसके साथ साथ कुछ चीज़ें आपकी इसके अंदर आपकी और भी चीज़ें बता देता हूँ मैं इसके अंदर कि आपको किन किन चीज़ों का पता होना चाहिए। वहाँ पे बोलते हैं कि अगर आपको जाना कैसे है, बाय एयर जाओगे, ट्रेन जाओगे या फिर बाय कार जा सकते हो, या फिर आपका उसके अंदर रहेगा कि आप कितना टाइम कंज्यूमिंग आपकी ट्रैवल रहने वाला है। तो ये सारी चीज़ें आपकी हैं। मौसम के बारे में पता करना है, वहाँ के लोगों का कल्चर पता करना है, उसके बाद वहाँ का मौसम देखना है, उसके बाद वहाँ के आपने जैसे कि टाइमिंग ऑफ ट्रैवलिंग आपने देख लिया, उसके बाद आप क्या क्या सामान वहाँ पे लेके जाने वाले हो, ये सारी चीज़ें आप किन किन से पूछ सकते हो। या तो मतलब कि जो जैसे मैंने आपको पहले बताया कि जो रेगुलरली ट्रैवल करता हो या फिर उस जगह पे वो जा रखा हो उनसे पूछते हैं, या फिर ऐसा जो कि इस चीज़ों के अंदर इंटरेस्टेड हो, जो कि एक गाइड के तौर पे अपना काम करता हो, उनसे पूछ सकते हैं। सेम बात Judiciary के लिए थी, जैसे मैंने आपको बता रहा हूँ मैं अभी कि जैसे पहले काम आपका रहेगा कि आप स्टेट को फिक्स करोगे, अब स्टेट के बारे में आपको जानना है कि वहाँ की लोकल लैंग्वेज कौन सी है, सबसे पहले ये डिसाइड करोगे कि कोई आपने ऐसा स्टेट स्टार्टिंग में ही चूज कर लिया जो कि आपका लैंग्वेज बैरियर के अंदर आ जाता तो वो आपका सही रास्ता नहीं होगा मेरे हिसाब से। अब पहले जो आपको स्टेट जो देखना है वो आपको ये देखना है कि आपके लिए लैंग्वेज बैरियर के अलावा कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हो सकती हैं जो आपको दिक्कत दे सकती हैं। अब उसके अंदर हो सकता है कि एक्स्ट्रा कोई ऐसा सब्जेक्ट आ गया जिसको आपने आज तक पढ़ा ही नहीं है या फिर लॉ के अंदर आपने नहीं पढ़ा। अब जनरली क्या चीज़ होती है कि लॉ के अंदर कुछ बच्चे हैं जो कि फर्स्ट ईयर से, जिनके सिलेबस के अंदर लॉ फर्स्ट ईयर से आ जाता है, कुछ के अंदर आपका थर्ड ईयर में जाके लॉ स्टार्ट होता है। तो उन चीज़ों के बारे में आपको पहले जानना है कि लॉ के अंदर इस पेपर के बारे में हम लोग अच्छी तरीके से जितनी जानकारी है उस स्टेट की हम लोग कलेक्ट कर लें। अब इन चीज़ों के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, फर्स्ट स्टेप आपका जैसे था कि स्टेट को फिक्स करना, जैसे पहले मैं फिक्स कर लेता हूँ, या तो हरियाणा मान लेते हैं या फिर राजस्थान मान लेते हैं। अब दूसरा काम रहता है कि आपने क्या करना है उस चीज़ के बारे में दूसरी जानकारी उसके ऊपर आपको ये जुटानी है कि आपको उसके सिलेबस के बारे में पता करना है कि उसके अंदर कौन कौन से सब्जेक्ट आ रहे हैं। तीसरा आपको स्टेप रहेगा कि उसके साथ आप कौन कौन से उसके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं, पिछले दस साल के अंदर कौन कौन से पेपर वहाँ पे हो रखे हैं उस स्टेट के Judiciary के, या फिर उसके वहाँ के एपीओ के एग्जाम या जेएलओ जैसे बोलते हैं, तो इन सब के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स को भी आपने एनालाइज करना है। तो ये सारी चीज़ें आपको इकट्ठी करनी स्टार्ट करनी पड़ेंगी। तो उसके बाद आप क्या करते हो कि Judiciary के सिलेबस के अंदर आप जैसे सीनियर से पूछ सकते हो, या फिर आपके जो भी टीचर्स हैं, प्रोफेसर्स हैं, यूट्यूब के सहारे, या फिर दूसरा एक रास्ता रहता है जो कि अमूमन आज के टाइम पे चल रहा है, वो आपको हो सकता है कि कोचिंग के लिए भी जा सकते हो, वहाँ पे आपको सारी चीज़ें हैं जो प्रोवाइड कर दी जाती हैं। तो इन सब चीज़ों को दिमाग में रखते हुए आप क्या करते हो, फिर दिमाग में सोचते हो कि इस सिलेबस को मैं कितने टाइम के अंदर कवर कर सकता हूँ, वे कितना टाइम मैं डेली बेसिस पे दूंगा जिससे कि मेरा पूरा सिलेबस कंप्लीट हो पेपर आने तक, या फिर मैं कितने टाइम तक उसको रेगुलरली पढ़ूंगा, या फिर इंटरवल्स पे बीच में टाइम निकाल के पढ़ूंगा, या फिर कब इसको पढ़ना स्टार्ट करूंगा, वो सब चीज़ें आपको दिमाग में सेट करनी पड़ती हैं। जब आपने once you decide to preparation to start the preparation for the judicial examination, आपको क्या करनी चीज़ें, जैसे मैंने आपको बताया कि आपने पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर उठाने हैं, सिलेबस उठाना है, उसके बाद की कुछ चीज़ें हैं वो आपको ध्यान में रखनी है स्टार्ट करने से पहले। अब आपने क्या करना है कि सब्जेक्ट को तीन तरीके से आपने जो भी सिलेबस उठाया उसके अंदर आपने तीन लिस्ट आपको तैयार करनी पड़ेंगी। तीन लिस्ट वो रहेंगी जिनके अंदर आपके सब्जेक्ट को आपने क्या करना है, अपने हिसाब से सेटलमेंट करनी है। उसके अंदर फर्स्ट लिस्ट आपकी वो रहती है जिसके अंदर आपने वो सब्जेक्ट के नाम लिखने हैं जो कि आपने बहुत अच्छे से पढ़ रखे हैं, लॉ के दौरान पढ़ लिए, या फिर आपके घर में कोई एडवोकेट है, या फिर आप किसी भी एडवोकेट के टच में थे और अपने किसी केस से रिलेटेड किसी कहानी की वजह से आपने किसी सब्जेक्ट को एनालाइज कर लिया, उसके अंदर कुछ चीज़ें थी वो आपने पढ़ ली है चीज़ें। तो इन सब चीज़ों को देख के या फिर लॉ जब आपकी कंप्लीट हो गई है तो कौन सा ऐसा सब्जेक्ट था जिस पे आपकी एक मजबूत पकड़, जिसको कमांड बोलते हैं, कमांड थी, तो उन सब्जेक्ट्स की एक लिस्ट अलग से तैयार करोगे। सेकेंड लिस्ट के अंदर वो सब्जेक्ट रहेंगे जिनके बारे में आपको सिर्फ बेसिक नॉलेज है। Basic knowledge in the sense कि कुछ सब्जेक्ट आपके हो सकते हैं जैसे सीआरपीसी है, एविडेंस हो सकता है, कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है, जिनके रिगार्डिंग आपने क्या करना होता है, जैसे बेसिक नॉलेज सबको होती है। सबसे इंटरेस्टिंग जो फर्स्ट वाले में बताया, जो सबसे कॉमन सब्जेक्ट है वो आपका आईपीसी है, हिंदू लॉ हो सकता है आपका, कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट वन की बात करूं मैं लॉ में, तो ये जो आपके कुछ सब्जेक्ट है जिनके रिगार्डिंग सबका ऑलमोस्ट इंटरेस्ट रहता है, जिनके बारे में उसको अच्छी खासी नॉलेज होती है। सेकंड लिस्ट के अंदर जिनकी बेसिक नॉलेज है जैसे सीआरपीसी हो सकता है, या फिर आपका कुछ केसेस के अंदर मुस्लिम लॉ बच्चे अच्छे से पढ़ लेते हैं, या फिर आपका कॉन्ट्रैक्ट का सेकंड पार्ट हो गया, या एविडेंस के कुछ पार्ट है। तीसरा जो पेयर है वो आपका उसके अंदर बनेगा जिनके अंदर आपने वो सब्जेक्ट लिखने जिनके बारे में या तो आपको बिल्कुल ही नॉलेज नहीं है, या फिर नॉलेज है लेकिन वो इतना इंटरेस्ट क्रिएट नहीं करते आपके दिमाग में। ये बच्चों का इंटरेस्ट क्रिएट नहीं होता कुछ सब्जेक्ट को लेके, जैसे फोबिया है, सीपीसी को लेके है, टेक्निकलिटी के रिगार्डिंग आपका हो सकता है, जैसे एविडेंस एक्ट है, बहुत टेक्निकल चीज़ें उसके अंदर दे रखी हैं। फिर आपका हो सकता है कोई जैसे एसआरए सब्जेक्ट है उसके अंदर बात आपकी चीज़ें टेक्निकल दे रखी हैं। तो ये तीन लिस्ट आपको तैयार करनी पड़ेंगी। अब तीन लिस्ट को तैयार करने के बाद आपने क्या करना है, उनके स्टेट जैसे आपने फिक्स किया हुआ था उसके साथ लगता स्टेट देखोगे कि ये वाले जो सब्जेक्ट हैं वो कौन कौन से स्टेट में आ रहे हैं। जैसे हरियाणा और दिल्ली का अगर सिलेबस देखोगे ऑलमोस्ट आपका क्या है, ऑलमोस्ट सेम फुटिंग के ऊपर आपका आता है। या फिर आप बात करोगे जैसे यूपी, बिहार और यूके है, इन तीनों का एक सेम फुटिंग पे रहता है। राजस्थान और एमपी की तैयारी एक साथ कर सकते हो। उसके बाद अपना जैसे छत्तीसगढ़ है वो भी एमपी और राजस्थान के साथ कर सकते हो, क्योंकि जो क्वेश्चंस की आपके एक तरीके से स्टाइल ऑफ क्वेश्चंस हैं वो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के ऊपर आपको अंदर मिल जाएंगे कि किस तरीके के क्वेश्चन जो है प्रीवियसली ईयर्स के अंदर उन स्टेट ने पूछ रखे हैं। तो इन सब के लिए एक सिंगल की बुक आती है, टेन ईयर की इतनी मोटी बुक होगी शायद, तो वो सिंगल्स की प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर उठा सकते हो, उनके अंदर आपको टेन ईयर के हर स्टेट के क्वेश्चन पेपर मिल जाएंगे। या सेकंड ऑप्शन है कि जो स्टेट आपने फिक्स करे, एक या दो या तीन स्टेट आपने फिक्स करे, तो एक एक करके उनके स्टेट्स की भी खुद की एक एक पर्सनल जो आपके उन्हीं की आती है, मतलब सेपरेट स्टेट की जो है वो भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स की बुक भी आप उठा सकते हो। साथ में आपने सिलेबस उठाना है। तो ये सारी चीज़ें आपने एक स्मार्ट वर्क के ऊपर काम करेंगे, मतलब आपने जो लिस्ट भी तैयार कर ली है, उसके बाद आपने स्टेट वाइज आपने अपना सिलेबस भी लिख लिया कि कौन से स्टेट में कौन सा आ रहा है, उनमें से ये भी पता लग गया अब कि कौन से पेपर के अंदर मैंने कौन सी चीज़ें, कौन से एक सब्जेक्ट के ऊपर मेरा कमांड है, तो मैं कौन से स्टेट के लिए सबसे पहले तैयारी करूंगा, ये भी चीज़ आप डिसाइड कर सकते हो। फिर आपकी चीज़ें आती हैं, ये सारी चीज़ें कंसीडर करने के बाद दो वेज होते हैं लाइकली आपके स्टार्ट करने के। एक तो वो स्टेट जो आपने फिक्स करा उनके बारे में देख लिया, एक दूसरा स्टेट से आप कंपैरिजन कर सकते हो कि अगर मैं इनको अपने एक बैकअप में रखूं, उनके बाद कुछ और भी एक आधा स्टेट आप देख सकते हो साइड लगते, जैसे आपने यूपी, बिहार और एमपी चुन लिया तो उसके साथ आप छत्तीसगढ़ को भी चूज कर सकते हो। साथ लगता आपका जिस तरीके से मतलब कि जहाँ पे आपका लैंग्वेज का बैरियर नहीं है, जैसे झारखंड होगा उसको भी आप चूज कर सकते हो साथ में, या फिर आपने जैसे हरियाणा और दिल्ली की स्टार्ट करी प्रिपरेशन तो आप पंजाब को भी साइड में ऑप्शन रख सकते हो, क्योंकि सेम फुटिंग पे एक ही जैसा एग्जाम है, वहाँ सिर्फ आपकी लैंग्वेज का बैरियर रहता है। तो इस तरीके से पेयर बना के आप उन सब्जेक्ट्स को अपना अपने हिसाब से आप सेटलमेंट कर सकते हो। उसके बाद बात आती है कि इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट। अब ये चीज़ें हैं आपकी स्टार्ट करने का वे कि सबसे पहले मैं कौन से सब्जेक्ट से स्टार्ट करूँ, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन रहता है सबके साथ कि मैं कौन से सब्जेक्ट पे पहले जाऊँ। तो दो वे होते हैं। पहला वे वो है जिसके अंदर आपने जैसे कि इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट की लिस्ट तैयार कर रखी है, तो वो इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट के अंदर सबसे पहले आईपीसी है। अब आईपीसी को आपको जिस स्टेट की तैयारी करनी है उस स्टेट के कौन से पेपर के अंदर वो आ रहा है, वेदर वो पेपर वन लॉ के अंदर आ रही है या फिर आपका क्रिमिनल लॉ के पार्ट के अंदर आ रहा है या पेपर टू के अंदर आ रहा है। राजस्थान में जैसे पेपर वन और पेपर टू है लॉ के, फिर हिंदी इंग्लिश के पेपर है। हरियाणा में जैसे क्रिमिनल लॉ का पेपर अलग है तो उसके अंदर सब्जेक्ट में फॉल करेगा। तो इस तरीके से आपको पहचान करनी है कि वो जो मेरा सबसे इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है वो कौन से पेपर के अंदर जा रहे हैं। तो जैसे आईपीसी आपने सबका कॉमन सब्जेक्ट लेके चलते हैं अभी, तो कॉमन सब्जेक्ट के हिसाब से चलते हैं तो आईपीसी आपका हरियाणा के अंदर क्रिमिनल लॉ के पार्ट के अंदर आएगा। तो क्रिमिनल लॉ का पेपर एक ही है उसके अंदर है, मतलब सिविल वन, सिविल टू और क्रिमिनल का पेपर है। तो क्रिमिनल के पार्ट के अंदर जो कि पेपर नंबर थ्री है एक तरीके से, उसके अंदर आपका फॉल कर रहा है ये पेपर आईपीसी, तो उसके साथ के सब्जेक्ट कौन से हैं? आईपीसी को आपने हमेशा सीआरपीसी के साथ पढ़ना है हरियाणा के हिसाब से, और एविडेंस के साथ पढ़ना है। तो इन तीनों को आपने कलेक्शन वाइज पढ़ना है। पहले आईपीसी करोगे, उसके अंदर चीज़ें आपको पता लगेंगी कि हाँ ये ये चीज़ें मैंने पढ़ी, उन सबको फिर एग्जीक्यूट करवाने का मतलब पनिशमेंट के बारे में पढ़ा, पनिशमेंट दिलवानी कैसे, उसका प्रोसेस जो है वो सीआरपीसी में दिया है, जिसकी आपको बेसिक नॉलेज थी, तो वो उसके साथ पढ़ोगे। अब दोनों के बाद तीसरा एक सब्जेक्ट अलग आ गया जो कि एविडेंस एक्ट है, टेक्निकलिटी जो थर्ड नंबर वाली लिस्ट के अंदर फॉल कर रहा था। तो तीनों लिस्ट में से आपका एक एक सब्जेक्ट जो अभी कवर हो चुका है। पहले सबसे इंटरेस्टेड था आईपीसी, सेकंड जो बेसिक नॉलेज वाला सीआरपीसी, तीसरा आपका जो कनेक्टेड है उन दोनों के साथ, और सी एविडेंस जो है वो तीसरे नंबर पे बताने का एक रीजन ये भी है क्योंकि सेकंड नंबर पे जो पेपर की आप तैयारी करोगे उसके अंदर आप सीपीसी को ऐड करना, मतलब कि जो सब्जेक्ट नंबर वन आईपीसी, सेकंड पे सीआरपीसी, थर्ड पे एविडेंस, फोर्थ पे आपने उठाना है सीपीसी है, क्योंकि ये जो थर्ड नंबर का एविडेंस एक्ट है वो आपके यहाँ पे क्रिमिनल के लिए भी काम आएगा और इधर आपका सिविल के लिए भी काम आएगा। तो सिविल के साथ आपको पढ़ना पड़ेगा अलग से। तो एविडेंस को इनके बीच में रख लो, क्रिमिनल पार्ट का इधर खत्म, एविडेंस खत्म, एविडेंस के लगता मतलब पहला पार्ट जो एविडेंस का सीआरपीसी के साथ आईपीसी के साथ पढ़ लिया, सेकंड पार्ट इधर से फिर अपना एविडेंस अपना पढ़ोगे सीपीसी के साथ है। तो ये चीजें आप एक तरीके से अपने खुद की तैयार कर सकते हो। अब हो सकता है उसके साथ और कनेक्टेड आपके जैसे अदर सब्जेक्ट्स अदर स्टेट के अंदर क्रिमिनल के जो सब्जेक्ट आते हैं, वुमेन से रिलेटेड आपके हो गए, डीवी एक्ट हो जाता है, जेजे एक्ट हो गया है आपका, ऑफेंडर प्रोबेशन का जो एक्ट बना रखा है वो सारे क्रिमिनल के पार्ट हैं। तो इन सबको आप कलेक्शन करके एक साथ उनको कर सकते हो। सेकंड नंबर पे फिर आपको जो तैयारी करनी है वो आपके एविडेंस के बाद पढ़ना होता है सीपीसी। जनरली सीपीसी के साथ लगते सब्जेक्ट आप जैसे एविडेंस हो जाएगा फर्स्ट वाले के अंदर जो थर्ड वाला था वो, उसके बाद सीपीसी, सीपीसी को हमेशा पढ़ते हैं लिमिटेशन एक्ट के साथ है। अब ये सिविल प्रोसीजर का पार्ट है, उसके अंदर आप हिंदू और मुस्लिम को, मतलब कि जो थर्ड पे आएगा पेयर वो आपका फर्स्ट वाले के अंदर क्रिमिनल पार्ट है, सेकंड वाले के अंदर सिविल पार्ट है, जिसके अंदर अपना सीपीसी पढ़ सकते हो, लिमिटेशन पढ़ सकते हो और एविडेंस साथ में हो जाएगा। थर्ड पेयर के अंदर जाओगे तो आप कॉन्ट्रेक्चुअल लॉ को उठा सकते हो, जहां पे आपका law of contract first year law में आ जाता है, पार्ट अलग बन के आते हैं, जैसे फर्स्ट के अंदर one to seventy five section है, उसके बाद आपके नेक्स्ट सारे सेक्शन आपके आ जाते हैं, बाकी जो दूसरा पार्ट है उसके अंदर है। अब वो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के साथ आपको कौन कौन से सब्जेक्ट पढ़ सकते हो थर्ड पार्ट के अंदर, जो कि कॉन्ट्रेक्चुअल लॉ का बना होगी, उसमें कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है, उसके साथ लगता आपका एसआरए हो जाएगा, specific relief act, sale of goods act हो जाएगा, और अपना एक और एक्ट जो बचता है वो आपका हो जाएगा जी पार्टनरशिप एक्ट की मैं बात कर रहा हूँ। तो ये पार्टनरशिप, कॉन्ट्रैक्ट, एसआरए और आपका जो सेल ऑफ गुड्स एक्ट है वो सारे एक साथ आप पढ़ सकते हो। उसके बाद आप तैयारी कर सकते हैं जैसे कि फैमिली लॉ को उठा लिया, फैमिली लॉ के अंदर हरियाणा की बात करूंगा या फिर पंजाब की बात करूंगा मैं, तो उनके अंदर क्या है कि हिंदू आता है लॉ, आपका मुस्लिम लॉ आता है, और तीसरा उसके साथ होता है कस्टमरी लॉ, मतलब कि पंजाब की कस्टमरी लॉ की सिंगल्स की एक बुक आती है, उसके अंदर चीज़ें दे रखी है, आप उसको भी रेफर कर सकते हो, या फिर मेरे नोट्स आपको मिल जाएंगे, मैं आपको बाद में प्रोवाइड करवा दूंगा। तो ये सारी चीज़ें इसके अंदर आपके आ जाती हैं, जैसे कॉन्ट्रेक्चुअल लॉ हो गया, फैमिली लॉ पढ़ रहे हो, अपना क्रिमिनल लॉ का पार्ट देख लिया, सिविल लॉ का पार्ट देख लिया। तो ये एक वे हो सकता है जो आपकी तैयारी करने का एक जब सबसे ईजिएस्ट वे है। अभी इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट से स्टार्ट हुए थे और उससे कनेक्टेड सारे के सारे एक रिदम के अंदर हायरार्की तैयार हुई, उस हिसाब से आप अपनी स्टैट की तैयारी कर सकते हो। उनके बाद बात आती है अपनी कि और क्या क्या चीज़ें हमने पढ़नी होती है। जैसे हिंदी और इंग्लिश का पेपर है वो ऑलमोस्ट सारे स्टेट्स के अंदर हो रहा है, तो आप रेगुलरली उनको आधा घंटा डेली बेसिस पे दे सकते हो हिंदी और इंग्लिश को, या फिर वीकली आप कर सकते हो कि वीक में आपने दो दिन ऐसे निकालने हैं जिन दिन आपने एसए की राइटिंग करनी है करंट टॉपिक के ऊपर, प्रीवियस क्वेश्चन पेपर के अंदर जो भी आ रखे होते हैं पिछले पाँच साल के देख लो, ऐसे बहुत हो जाएंगे, तो वो भी देख सकते हो। जीके का आपने ध्यान रखना है, जैसे एमपी है बीस नंबर का पेपर आता है, यूपी में अलग से पेपर होता है, बिहार के अंदर अलग से पेपर है, हरियाणा के पेपर में पूछता है, अपना दिल्ली के पेपर में भी अलग से जीके पूछता है। तो जीके को आप करंट टॉपिक पिछले तीन चार साल के हद से देख लो, और स्टैटिक के अंदर जो चीज़ें हैं वो आपको देखनी होती हैं, तो वो सारी चीज़ें आपने देखनी पड़ती हैं जीके के हिसाब से। तो ये एक बेसिक सा स्ट्रक्चर है कि तैयारी को स्टार्ट कैसे करनी है और एंडिंग कहाँ तक लेके जाऊँ। अब एक अलग से वीडियो मेरे को बनानी पड़ेगी, उसके अंदर आपका ये रहेगा कि how to prepare for the pre examination, एक और अलग वीडियो बनेगी how to prepare for the mains examination की मेंस के अंदर आंसर राइटिंग कैसे करनी है और प्री के अंदर आपने कैसे अटेम्प्ट करना है, प्री की स्पेशल तैयारी कैसे करनी है। जैसे कि आपको इंस्ट्रूमेंट क्या क्या चाहिए तैयारी करने से पहले, सबसे पहले स्टेट फिक्स कर रखा है उस स्टेट का सिलेबस की प्रिंट कॉपी, उसके बाद उन सब्जेक्ट्स के बेयर एक्ट आपके पास होने चाहिए, उनके साथ आपके रेड और ग्रीन कलर के पेन हो सकते हैं, हाईलाइटर हो सकते हैं, वो सब रखोगे। प्रीवियस ईयर के question paper, bare act, syllabus की कॉपी और ये सब इंस्ट्रूमेंट होने के बाद आपने क्या करना है, अलग अलग कलर के आपके हो सकते हैं फ्लो चार्ट बनाने के पेजेस, क्योंकि बेयर एक्ट के ऊपर भी आपको कुछ चीज़ें लिखनी होती है, जैसे आप स्टेट कौन से स्टेट के अंदर ये स्पेशली एप्लीकेबल सेक्शन हो सकता है स्टेट अमेंडमेंट का, उनको मार्क करना पड़ता है, या फिर ये जो सेक्शन है पर्टिकुलर ये कौन से अमेंडमेंट के थ्रू इंसर्ट किया गया था, कौन सा ईयर था, कब इसको रिपील किया गया, या फिर उसका ऑब्जेक्ट क्या है, ये सब चीज़ें आपके बेयर एक्ट के ऊपर लिखनी होती है। मेरी प्रीवियस वीडियो है कि बेयर एक्ट को कैसे पढ़ना है, उसके ऊपर भी मैंने ये सारी चीज़ें डिस्कस की हुई है, तो एक बार आप जाके उसको भी देख लेना। उस वीडियो का लिंक भी मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर भी प्रोवाइड करवा दूंगा। अब बात आती है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को कैसे पढ़ना होता है, उनके लिए भी मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा। तो वीडियो को अगली जितनी भी वीडियोस हैं वो सारी आपको मेरे चैनल पर मिलती रहेंगी, तो चैनल को सब्सक्राइब करना है, अपने बेल आइकन को प्रेस करके रखना है और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ आपने शेयर करना है। जो बच्चे एक तरीके से कोचिंग पे नहीं जा सकते उनके लिए मैं प्रॉपर गाइडेंस की वीडियो लेके आता रहूँगा टाइम टाइम पे, और अलग अलग सब्जेक्ट के अलग अलग प्ले लिस्ट मेरे चैनल पे आपको मिल जाएंगी। और जो भी मेरे Instagram वगैरह हैं या फिर टेलीग्राम है, फेसबुक है, व्हाट्सएप है, जो मीडिया लिंक है मेरे, उनके सबके लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मैं आपको वह प्रोवाइड करवा दूंगा। और अगर इससे रिलेटेड कुछ भी आपकी क्वेरी कुछ भी रह जाती है, इनके अलावा कुछ और चीज़ रह गई हो, तो वो सब पूछने के लिए मेरे को आप कहीं से भी टाइम पे इन प्लेटफॉर्म के ऊपर मैसेज कर सकते हो। जो यहाँ पे कहीं पे आपका नंबर भी आ रहा है तो उस पर आप व्हाट्सएप भी कर सकते हो, ठीक है जी। तो अगर कुछ रह गया हो तो आप पूछ सकते हो, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.